wait a second, अच्छा तभी मैंने इंटरनेट से इसे connect कर लिया है, और यहां पर, हाँ जी, right click मैं इस पर करता हूँ और करते हैं हम to other TLDs, किस-किस को यह find कर सकता है, अच्छा, zero entries, wait a second, to domains, to domains, अभी देखते हैं इसे, अगर कोई find करता है, अच्छा जी, तो इसने यह zero, zero, zero web host आप जो है, वो find की है, अभी हम इस domain का find करते हैं, यह transform जो हैं, वो all transforms हैं इसकी, मैं अभी farsight DNS में नहीं, इसमें farsight DNS की भी जो है, transform होंगी, अच्छा, to name server, NS record इसका कोई find करते हैं, देखते हैं इसका कोई, क्या क्या मिलता है, ठीक है, तो dns1.000 web host, इसे यहाँ पर रखते हैं, और इसे यहाँ पर रखते हैं, अभी हम देखते हैं, इस DNS से हम, आगे फर्दर क्या क्या information जो है, वो निकाल सकते हैं, to domains, ओके, तो यह dnsdb की transform है, ठीक है, to domains, मतलब name server को use करके देखें कि इस name server पे और कौन-कौन सी domains हैं, तो यह देखें, यह हमारे पास आ गई हैं different domains जोंके इस name server से belong करती हैं, that c ke dns2, मैं कौन-कौन सी हमें domains मिलती हैं, और to domains, reverse, ns, अभी credits, यहाँ पर आपने देखने हैं, आपके पास credits भी जो होंगे ना free में, वो limited होंगे, around about आपको 12 credits मिलेंगे, और मेरे 8 जो हैं, रह गए हैं, 4 use हो चुके हैं, ओके, name server से, हम इसकी भी निकालते हैं, अच्छा, तो यह वही सारी जो domains यह उन्ही को point out कर रहा है, remember, कि यह community addition की वज़ा से, हमारे पर limitations हैं, कि हमें 12 results जो हैं, वो हमें मिल रहे हैं, और अगर होता हमारे पास दूसरा addition, तो हमें ज्यादा results मिलते हैं, ठीक है, अभी हम देखते हैं, यह जो है, हमारे पास website, इस से हम कहां तक जा सकते हैं, तो चले चलते हैं, इस से, IP address, देखते हैं हम, इसका IP address निकाल के, अच्छा, तो यह result हमारे पास आया है, ठीक है, अभी इस IP address से, हम क्या क्या information निकाल सकते हैं, let's see, location, location, to email addresses, let's see email addresses, कौन कौन से, first of all हम try करते हैं वितन प्रपर्टीज, okay, zero results, I've got two email addresses, from who is info, तो इस IP addresses से, अच्छा, host master about how abuse hostinger, तो यह hostinger से belong करता है, यह पता लग गया है, यह who is info के IP addresses हैं, अभी इनको, चलने, यहाँ पर ही रहें, इस IP address से हम देखते हैं, कि इसका अगर हमारे पास net block आ जाए, ठीक है, means कि यह किस net block से belong करता है, okay, तो यह हमारे पास इसका net block जो है, वो आ गया है, अभी इस net block से, हम अगर further IP addresses पे चले जाएं, यह हमारे पास दो हैं, आप देखें, within properties or found in net block, हमने find करने हैं IP addresses within the net block, यह देखें, हमारे पास अभी community edition के विए से बाहना आए हैं, नहीं तो आपके पास इससे भी ज्यादा जो हैं, वो आ सकते थे, ठीक है, अच्छा, इन में devices के भी IP address होंगे, और आप shouldn't use करके further more उसकी vulnerabilities वगएरा जो हैं, वो निकाल सकते हैं, अभी हम इससे देख सकते हैं, अगर इन IP addresses भी कोई domain वगएरा है या नहीं, two domains within properties, zero entries, wait a second, okay, to DNS name, reverse DNS DB को use करते हैं, और देखते हैं, इन में से अगर कोई return न, okay, तो ये हमारे पास देखें, domains भी आ गई हैं, कि कौन कौन सी, info, dang, dang.com, I don't know what that is, or ggmm.ml, तो इस तरह आप furthermore इस एक्स्प्लोर कर सकते हैं, और देख सकते हैं, कि multi go, कितनी आपको information जो है, वो,